बारत गौराव अचारे श्री पुलक सागर जी गुरुदेव के प्रवचन और लेटिस्ट धार्मिक भजन वेकारेकरम निशूल को देखने वे सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल जीन चरण मीडिया को आज ही सब्सक्राइब करें और सबसे पहले देखने के लिए ब पसू का बच्चा अपने दम पर जीता है उसे कुछ सीखने की जरूरत नहीं हुआ करती है पसू के बच्चे तो वो होते हैं जो पैदा होते ही कुछ देर बाद खड़े हो जाते हैं चलने लगते हैं भागने लगते हैं दौनने लगते हैं लेकिन इंसान के साथ ऐसा नहीं हुआ करता है इनसान का बच्चा सब कुछ सीखता है चलना भी सीखता है खाना भी सीखता है बोलना भी सीखता है हसना भी सीखता है और रोना भी सीखा करता है जानवर के बच्चों को कुछ भी सिखाने की जरूरत नहीं है वो इसलिए कि जानवर के बच्चे बच्पन से लेकर मृत्यू तक जानवर ही रहा करते हैं वह उससे जादा कुछ नहीं बन सकते हैं एक घोड़ा बच्पन से जनम से लेकर मृत्यू तक घोड़ा ही रहेगा एक बैल जीवन भर बैल ही रहेगा एक गाय जीवन भर गाय रहेगी एक कुता जीवन भर कुता ही रहेगा लेकिन मनुष्य के साथ ऐसा नहीं हुआ करता है यदि मनुष्य को अच्छे संस्कार और अच्छी सिक्षाएं प्रदान कर दी गई तो इनसान से ये भगवान बनने को भी तैयार हुआ करता है और मनुष्वय होता है जो पसू से परमिश्वर हो शकता है मनुष्वय है जो कंकर से संकर हो सकता है मनुष्वय है जो त्रियंच से तिठंकर भी बनकर के दुनिया में आशकता है आपके साथ संभावना है इसलिए मनुस को सिखाना पड़ता है बोलना भी सिखाना पड़ता है चलना भी सिखाना पड़ता है खाना भी सिखाना पड़ता है इसलिए मैंने कहा कि जो लोग अपने बच्चों को केवल जनम देते हैं वो जननी और जनक कहलाया करते हैं लेकिन जो बच्चों को संसकार दिया करते हैं जो जीवन देते हैं उन्हें माता और पिता का दर्जा प्रदान किया जाता है ध्यान रखना पशू के माता पिता नहीं होते हैं वो केवल जननी होती है जनम दे के छोड़ देती है आप माता पिता आपकी एक साधना है आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आप समझदार प्राणी है जानवर ना समझ प्राणी है ध्यान लखना जनम देना ही कोई बहुत बड़ी प्रक्रिया नहीं है जीवन देना उससे बड़ी प्रक्रिया होती है जन्म की साधना तो केवल नौ महिने होती है लेकिन जीवन की साधना तो जिन्दगी भर करना पड़ती है तो भी जीवन कम पड़ जाया करता है जिन्दगी भर की साधना है एक तपश्या है मान्यवाद बच्चों को लाड़ प्यार ही नहीं संसकार भी दो आपके पास पैसा है आपके पास दौलत है आपके पास रुपिया है बच्चा कहता है मोवाइल चाहिए आप मोवाइल दे देते हैं बच्चा कहता है लेप्टाप चाहिए आप लेप्टाप दे देते हैं दीजिये मेरा कोई बिरोध नहीं है बच्चा कहता है गाड़ी चाहिए बच्चा कहता है मोटर साइकल चाहिए आप मोटर साइकल दिला देते हैं और बच्चा कहता है कि कार चाहिए आप कार दिला देते हैं लेकिन मैं पुलक सागर तुम्हारे बच्चों को ना तो मोबाइल दे सकता हूँ ना तुम्हारे बच्चों को मैं लेपटाप दे सकता हूँ ना तुम्हारे बच्चों को मोटर साइकल दे सकता हूँ ना मैं तुम्हारे बच्चों को महंगी महंगी कार दे सकता हूँ लेकिन पुलक सागर के दर्वार में आएंगे तो ध्यान रखना एक कार मैंने भी रखी है अपने पास और वह एक कार है जो मैं सारे देश को दिया करता हूँ आज तुम्हारा बच्चा रूठे कार के लिए तो एक बार उसे मेरे पास लेकर के आना मैं उसे कार दिलाओंगा ध्यान रखना मेरे पास अल्ट्रो तो नहीं है मर्सिडीज नहीं है वेगेनार नहीं है मेरे पास यदि कोई कार है तो ये कार है जिसकी हर गर को आविश्यक्ता है और पुलक सागर के पास कोई कार है तो वैं संसकारों की कार है संसकार की कार पकड़ा दी जाए तो जिन्दगी अपने आप समर संसकार की कार बाटा करता हूँ संसकार की कार में बैठो जीवन को आनंद में परिवर्टित कर दीजिए मानने बाद सोचना है बच्चों का जीवन बनाने से पहले हमें अपना जीवन बनाना जरूरी है बच्चे दरपण हैं जो हम करते हैं वो बच्चों को दिखाई देता है और जो दिखता है बच्च वही सीखता है एक बात ध्यान रखना एक कीसमी सदी है ज़्यादा ओलाद को सिखाने की कोशिश मत करना तुम कुछ सिखाओगे उससे पहले वो तुमें सिखा के रख देगा समलो इस ओलाद से सब के मुँ लग जाना बच्चों के मुँ कभी मत लगना बड़े होशियार होते हैं ये बच्चे बड़े होशेयार होते हैं आज के युगमे 21 सदी में मूर्ख बच्चों का पैदा होना बंद हो गया है अब बुद्धु उलाग पैदा नहीं हुआ करती है अब तो बहुत समझधार उलाग पैदा हुआ करती है बड़ी पढ़ीली की उलाग पैदा हो रही है जो तुम्हें नहीं आता वो बच्चे को आ जाता है होशकता है कि आपको पूरा मॉबाइल चलाना भी नहीं आता हो और आपकी उलाग खट-खट मॉबाइल चला करके दिखा दे आप से कह दे कि पापा तुमको तो कुछ आता ही नहीं बच्चे बड़े होश्यार बच्चें को जादा सिखाने की गलतियां मत करना नहीं तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी एक निवेदन है मेरा ये बच्चें को सिखा होगे तो बिलकुल नहीं सीखेंगे सिखाने से नहीं सिखे एक पती-पतनी मेरे चलणों में आये छोटा सा बच्चा था बच्चों ने कहा बिटा महराच की पेर पढ़ो महराच को नमस्कार करो महराच को नमस्तु करो बच्चा करने को तैयान नहीं उतो अकड के खड़ा अरे बोले बेटा नमस्तु उले नहीं करूँगा अरे मिनका गागाजवे भाई चार तीन चार साल का बच्चा मावाप का कहना मानने को तैयार नहीं बोले बेटा ऐसा नहीं है गलत बात बहुत गंदी बात है महराज है इनको प्रणाम करिये इनको नमस्कार करिए बोले नहीं करूँगा नमस्कार अरे तो बच्चे माबाब बड़े सर्मिंदा हुए कि यार महराज हम करें क्या ये जुकी नहीं रहा है मिनका ऐसे नहीं जुकेगा ये 21 मी सदी के उलाद है ऐसे जुकने बाला नहीं है तुम्हारा तरीका गलत है बच्चा तो अभी जुक जाएगा तो बोले कैसे जुक जाएगा बच्चा मिनका बच्चे के उसने क्या किया उसकी माने बच्चे की गर्दन पकड़ी हो जवदस्ती मेरे पेरों पे रख दे बच्चा गर्दन उठाए जा रहा है माबाप गर्दन दबाए जा रहे है मिनका रुको बहुत गलत तरीका ऐसे बच्चा प्रणाम नहीं करेगा चोटा सता तीन साल का होगा चार साल का मैंने माबाप से कहा बच्चे की गर्दन छोड़ो बच्चे की गर्दन से हाँ थटाओ माबाप ने हाथ अटाया मिनका तुम दोनों हाथ जोड़ो माबाप ने हाथ जोड़े बच्चा छोटा सा था उसने उपर देखा मम्मी पापा हाथ जोड़ रहे बच्चे ने भी हाथ जोड़ लिये मिनका अब तुम प्रणाम करो नमस्कार करो जैसे ही उन्होंने धोक लगाई बच्चा वी लेट करके प्रणाव करने लगा में इनका ध्यान रखना 21 मीं सदी है ये सिखाने से नहीं सीखेगी ये दिखाने से सीखा करती है जो आप दिखाएंगे बच्चा वेसा ध्यान रखना है बच्चों का पालन पोशन करना उन्हें संसकार देना आपको जिन्दगी भर तपश्या करना पड़ेगी बच्चों की परवरिस करो कैसे करना है उनकी परवरिस सिखाने से नहीं दिखाने से जो आप दिखाएंगे बच्चा वोई करेगा दो बच्चे लड़ रहे थे मैंने बुलाया मैंने का बच्चे लड़ते क्यो हो बोले किसने का हम लड़ रहे थे अरे मैंने का यार तू उसको मार रहा था गाल में चाटे लगा रहा था बोले हम लड़ थोड़ी रहे थे तो मैंने का ये क्या कर रहे थे कोई ड्रामा कर रहे थे क्या कर रहे थे कोई प्रैक्टिस कर रहे थे बोले नहीं ना राज हम ना लड़ रहे थे ना कोई ड्रामा कर रहे थे तो मैंने का क्या हो रहा था तुम मार तो रहे थे उसके गाल में बोले मैं मार नहीं रहा था माराज हम दोनों बच्चे तो ममी पापा का खेल खेल रहे थे अब पिचार करिये मैंने कै रहे है गजान की बाते करना बहुत आसान है ग्यानि बनना बहुत कठी काम हुआ करता है ध्यान रखिए आप बोल तो देते हैं कि बचा यह सा नहीं करना बेटा यह सा नहीं करना वही काम जब आप करते हैं ध्यान रखिए यह जो कैमरा लगा हुआ है चैनल का यह मुझे देख रहा है ध्यान रख रहा है आप मुझे सुन रहे हैं ये मुझे इस सुन नहीं रहा है, देख रहा है मुझे, तो एक बात याद रखना, छोटे बच्चे को कभी देखना, छोटा सा बच्चा जब धर्ती पर पैदा होता है न, तो टक्टकी लगा कर देखता है, हमारी पलकें ज्यादा जपकती हैं, बच्चों की पलकें नहीं वोई टक्टकी लगा कर किसी नी चीच को देखते रहते हैं, जैसे ये केमरा मुझे टक्टकी लगा कर देख रहा है, अब जो जो एक्ट्चन मैं करूंगा, वही वही केमरा दिखाएगा, वही वही वह ग्रहन करेगा, और जो ग्रहन करेगा, वो ये टीवी पर ले जा करके दिखा देगा तो बच्चे की आँख भी एक केमरा ही हुआ करता है और जो जो सुबह साम आप करते हैं बच्चा रिकार्ड करते जाता है और जो बच्चा रिकार्डिंग करता है वही बच्चा दुनिया के सामने बैसा प्रिस्तुते हो जाया करता है आप सोचते हैं कि हमारा बच्चा बढ़ापी में बड़े होके हमारा सम्मान करे तो मेरा निविदन है आज से ही अपने घर में बड़ों का सम्मान सुरू कर दीजिए जो आप करेंगे बच्चा वैसा ही करेगा ध्यान रख रहाँ अलक्सने सीखेगा तुमारे घर की बाते सीखेगा अमेरिका की राष्टपती हुए अबराहिम लिंकन उन्होंने अपने बच्चे को एक स्कूल में दाखिला कराया एक स्कूल में एड्मीशन कराया और जैसे ही पहले दिन बच्चा स्कूल में गया अबराहिम लिंकन ने अपने बच्चे के साथ एक पत्र लिख करके भेजा कि ये पत्र तुम अपने किलास टीचर को दे देना और पढ़ने से पहले ये ख़त उनके हाथ में जरूर पहुचाना बच्चा गया इस स्कूल जैसे ही किलास रूम में पहुचा किलास टीचर आए बच्चे ने कहा कि गुरुदेव सर इस पत्र मेरे पिता ने आपके नाम लिखा है होस उड़ गए टीचर के कि राष्ट पती का बच्चा और मेरे नाम पत्र उसने पत्र खोला पत्र में लिखा था आदरनी सिक्षक महोत है मेरा आप से एक बिनम्र निवेदन है कि आज मेरा बच्चा पहली बार इस स्कूल में आया है और मेरे बच्चे को आप अच्छी सिक्षाएं प्रदान करना मैं सिक्षक महोदय से आग्रह करूंगा कि जब मेरे बच्चे को पढ़ाओ तो ये सोच कर मत पढ़ाना कि अमेरिका के राष्ट पती का बेटा है बल्कि ये सोच कर पढ़ाना कि ये किशी देश का भविष्य तुमारे सामने बैठा हुआ है किसी देश की ताकत बैठी हुई है एक इनसान का बच्चा है मेरे बच्चे के सामने कोई बी आईपी बी विवस्था ना रखी जाए AND मेरे बच्चों को किवल अक्षरों का घ्यान मत देना सिक्षक महोदे इसे किताबी ग्यान के साथ-साथ अनुभव का गान ज्यादा प्रदान करना मैं नहीं चाहता कि मेरे बच्चे के पास बहुत बड़ी डिग्री हो या ना हो डिग्री हो जाएं कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि मेरा बेटा डॉक्टर इंजीनियर आईए सबसर बन के निकले या ना निकले लेकिन आप की सिक्छाओ से मेरा बच्चा एक सच्चा और अच्छा इंसान बन घर के स्कूल से निकले ये राष्ट पती आपसे निवेदन करता है अमेरिका के राष्ट पती क्या रहे है कितावी ग्या नहीं नहीं मेरे बच्चे को सिखाना कि बड़ों के साथ कैसे पेस आते है बुजर्गों के प्रती हमारे क्या भाव होना चाहिए और मेरे बच्चे को समझाओ कि छोटों के साथ कैसा रहना चाहिए और सिक्षक महोदैस से मेरा निवेदन है कि मेरे बच्चे को ये मत सिखाना कि जिन्दगी रेल की पटरी पर भाग रही है मेरे बच्चे को एक चीज़ सिखाना कि जिन्दगी साप सीड़ी का खेल हुआ करता है उसे समझाओ कि जिन्दगी में ऐसे भी लोग मिलेंगे जो सीडियों का सहारा दे कर तुम्हें उपर चढ़ाएंगे और जिन्दगी में ऐसे भी लोग मिलेंगे जो अपने बन कर साप के समान डसेंगे और जिन्दगी को नीचे ला करके पटक देंगे जिन्न की एक साफ सीडी का खेल है यहां चड़ाने वाले भी मिलते हैं और यहां उतारने वाले भी प्राप्त हुआ करते हैं